स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel study tips पर। आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। आज है 30 मई 2021 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बन सकते हैं वो आप लोगों के लिए मैं लेकर आया हूं। सेशन को स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड करना होगा। उसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। तो सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट कर हमारा पहला क्वेश्चन है कि वर्ल्ड डाइजेस्टिव हेल्थ डे किस दिन मनाया गया? वर्ल्ड डाइजेस्टिव हेल्थ डे मनाया गया 29 मई को। तो दोस्तों हम लोग जितने भी मई के इंपॉर्टेंट current affairs होते हैं उसको रिवीजन करते हैं अपने वीडियोज में। और अब मई एंड होने वाला है तो मई के एंड में पूरे मंथ के इंपॉर्टेंट डेज को एक बार करके रिवीजन कर लेंगे हम लोग। तो आज उनतीस मई को 29 मई को मनाया गया वर्ल्ड डाइजेस्टिव हेल्थ डे और इसी दिन मनाया गया है एक और important days, international day of United Nation peace keepers, यानी कि संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये मनाया गया 29 मई को। और इसका जो थीम रहा है दोस्तों, इसे याद रखना है बस, the road to a lasting peace, leveraging the power of youth for peace and security. तो आपको बस ये ये जो है ना, ये वाला पॉइंट याद रखना है, the road to a lasting peace. तो इस इतने से आपको याद रह जाएगा, एग्जाम में अगर पूछता है तो आप टिक करके आप आएंगे, the road to a lasting peace. तो ये रहा 29 मई का डे। और हम लोग अपने मई के जो मई के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज है उसको रिवीजन करते हैं। वहाँ पर जाने से पहले ये बता दूं कि ये जो वर्ल्ड डाइजेस्टिव हेल्थ डे है किसके द्वारा मनाया जाता है। वर्ल्ड डाइजेस्टिव हेल्थ डे मनाया जाता है वर्ल्ड गैस्ट्रो गैस्ट्रोनोलॉजी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो इसकी जो फाउंडेशन किया गया था, यानी कि इसका इसका स्थापना कहाँ कब किया गया था, उन्नीस सौ अंठावन में किया गया था वर्ल्ड डब्ल्यू जी ओ का स्थापना। और यहाँ के ये इसका जो हेडक्वार्टर है वो यूएस यूनाइटेड स्टेट में इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों। तो चलिए हम लोग मई के करंट मई के इंपॉर्टेंट डेज को रिवीजन कर लेते हैं। एक मई को मनाया गया था इंटरनेशनल लेबर डे और मई डे उसी दिन मनाया गया था, ठीक है। और महाराष्ट्र डे भी उसी दिन मनाया गया। दो मई को मनाया गया, इस दो मई को मनाया गया वर्ल्ड लाफ्टर डे, यानी कि विश्व हास्य दिवस। दो मई को तो इस बार मनाया गया था, लेकिन ये जनरली मनाया जाता है फर्स्ट संडे ऑफ मे को, मतलब मई के फर्स्ट संडे को ये मनाया जाता है। तीन मई को मनाया गया था प्रेस फ्रीडम डे, चार मई को कोल माइनर्स डे और वर्ल्ड अस्थमा डे इस बार चार मई को मनाया गया, लेकिन ये मनाया जाता है मई के फर्स्ट ट्यूसडे को। सात मई को मनाया गया वर्ल्ड वर्ल्ड एथलेटिक्स डे और रविंद्रनाथ टैगोर जयंती। आठ मई को मनाया गया वर्ल्ड रेड क्रॉस डे और वर्ल्ड थैलेसेमिया डे उसी दिन मनाया गया। ग्यारह मई को मनाया गया नेशनल टेक्नोलॉजी डे 12 मई को मनाया गया। इंटरनेशनल नर्स डे 15 मई को मनाया गया। इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज यानी कि परिवारों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 17 मई को मनाया गया। वर्ल्ड टेली कम्युनिकेशन डे और वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे 18 मई को मनाया गया। World AIDS vaccine day, international museum day और 21 मई को मनाया गया इस बार नेशनल एंटी टेररिज्म डे और नेशनल इंडेंजर्ड स्पीसीज डे। लेकिन ये जो मनाया जाता है generally third Friday of in May, तो मई के तीसरे शुक्रवार को ये नेशनल इंडेंजर्ड स्पीसीज डे मनाया जाता है। 22 मई को मनाया जाता है international day for biological diversity. और आपको ये जो 23 मई, 24 मई और 25 मई, 26 मई के भी सारे इंपॉर्टेंट डेज को आपको याद करना है। कल हम लोग सारे इंपॉर्टेंट डेज को एक बार करके मई के कवर कर लेंगे। रॉ के अभी जो है, रॉ के चीफ, रॉ के चीफ कौन है? सामंत गोयल। और आईबी के अभी चीफ है अरविंद कुमार। तो इनका जो कार्यकाल है, इनका कार्यकाल एक वर्ष यानी कि कितने वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया है? तो इसका कार्यकाल एक वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया है दोस्तों। तो इसका कार्यकाल रॉ के चीफ सामंत गोयल और आईबी के चीफ अरविंद कुमार के कार्यकाल को एक वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया। अगर आपसे पूछे कि अभी हाल ही में सीबीआई के नए चीफ कौन बने हैं, तो आपको याद रखना है सुबोध कुमार जायसवाल। सुबोध कुमार जायसवाल साहब को सीबीआई का नया चीफ ये अभी नियुक्त किया गया है। तो ये रहे यहाँ के इम्पोर्टेंट फैक्ट्स। अगला, नए वाणिज्य सचिव, ठीक है, नए वाणिज्य सचिव के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो वाणिज्य सचिव के रूप में वीवीआर सुब्रमण्यम को नियुक्त किया गया है वाणिज्य सचिव के रूप में। तो ये रहे वीवी सुब्रमण्यम और ये जम्मू कश्मीर के भी मुख्य सचिव थे, ठीक है। अभी इससे पहले ये जम्मू कश्मीर के मुख्य सचिव थे, सेक्रेटरी थे, तो अभी इन्हें बनाया गया है वाणिज्य सचिव के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। यहाँ पर देखिए डॉक्टर पी के मिश्रा जो प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव हैं, और हर्षवर्धन श्रृंगला कौन है? हर्षवर्धन श्रृंगला विदेश सचिव हैं दोस्तों। अभी सीरिया के लगातार चौथे बार राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो सीरिया में लगा जो इलेक्शन हुआ था तो वहाँ के जो लगातार मतलब चार बार से ये बन रहे राष्ट्रपति और ये जो चौथे बार लगातार बन गए हैं बशर अल असद साहब सीरिया के। यहाँ पर दिख रहा होगा सीरिया के राष्ट्रपति बने हैं लगातार चार बार। ऐसे ही यहाँ पर मार्क रूते जो है ये बने हैं नीदरलैंड के, लगातार चार बार पीएम बने हैं ये नीदरलैंड के। तो आपसे पूछा जाए कि नीदरलैंड की स्टेट कैपिटल क्या है, तो नीदरलैंड का कैपिटल है एम्स्टर्डम, ठीक है। और सीमिया सुलू हसन दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये जो है फर्स्ट वुमेन है, ठीक है, first women president of Tanzania, यानी कि पहली महिला राष्ट्रपति है तंजानिया की। तो ये सब जो इंपॉर्टेंट होते हैं, जो फर्स्ट पूछा जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, इसीलिए आपको याद रखना है। फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट है तंजानिया की। यहाँ पर आपका बात आता है मोहम्मद बाजोम का, तो मोहम्मद बाजोम जो है नाइजर के प्रेसिडेंट है। अभी हाल ही में ये नाइजर के प्रेसिडेंट बने हैं मोहम्मद बाजोम। अगला क्वेश्चन है, आईबीएफ का नाम बदलकर क्या रखा जाएगा? आईबीएफ का नाम यानी कि इंटरनेशनल ब्रॉडकास्टिंग जो फेडरेशन है उसका नाम क्या रखा जाएगा अब? तो ये रखा जाएगा इंटरनेशनल ब्रॉडकास्टिंग डिजिटल फेडरेशन, ठीक है दोस्तों। तो ये नाम रखा जाएगा आईबीडीएफ का। आईबीएफ का नाम बदलकर अब आईबीडीएफ रखा जाएगा, आईबीडीएफ रखा जाएगा। तो ये याद रखना है, आईबीएफ को अब कहा जाएगा आईबीडीएफ। अगला है सांग यिन हुंग। सांग यिन हंग जो दुनिया की सबसे तेज एवरेस्ट पर चढ़ने वाली महिला है, वो किस देश की महिला बन गई है? ये ये जो है इस अभी क्या किए है की है कि दुनिया में सबसे तेज एवरेस्ट पर चढ़ने वाली महिला बनी है दोस्तों। इससे पहले ये कि ये नाम, ये रिकॉर्ड किसी और के नाम था, तो इन्होंने इस रिकॉर्ड को ब्रेक कर दिया है और ये हांगकांग की है। कहाँ की है? हांगकांग की है। और इससे पहले जो ये रिकॉर्ड था ये नेपाल की कुंजो झुंगमू लामा के नाम पर था, जिसको कि इन्होंने इस रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। किन्होंने, किसने तोड़ा है? तो सांग यिन हुंग, ये है हांगकांग की, ठीक है, ये हांगकांग की है और इसने ये रिकॉर्ड को तोड़ दिया है, ठीक है। और इससे पहले इस रिकॉर्ड का नाम था कुंजो झुंगमू लामा के नाम। और इस, इससे जो ये बात आती है एवरेस्ट की, तो 29 मई को एक और इम्पॉर्टेंट डे मनाया जाता है, 29 मई को माउंट एवरेस्ट डे, ठीक है, माउंट एवरेस्ट डे, अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय माउंट एवरेस्ट दिवस मनाया जाता है 29 मई को, तो आपको ये भी याद रखना है, ठीक है। अमेरिका की पहली सेना सचिव के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो अमेरिका की पहली सेना सचिव के रूप में क्रिस्टिन वर्मुथ को नियुक्त किया गया। ये देखिए आप यहाँ पर क्रिस्टिन वर्मुथ हैं, ठीक है, और ये अमेरिका की पहली सेना सचिव के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे मैरी डब्ल्यू जैक्सन, तो मैरी डब्ल्यू जैक्सन जो है इसे नासा का, ये नासा की पहली, पहली ब्लैक वुमेन इंजीनियर बनी है। ब्लैक वुमेन, वहाँ पर क्या होता है, श्वेत और अश्वेत होता है, जो निग्रो होते हैं और श्वेत अश्वेत उस तरह से वहाँ का होता है, ब्लैक और गोरा और काला वाला बात होता है। इधर कुछ दिन पहले जॉर्ज फ्लॉयड वाला बात आया था, तो इस तरह से वहाँ देखा जाता है। तो जो सबसे पहली जो ब्लैक वुमेन इंजीनियर बनी है नासा की, वो कौन है? Mary W Jackson, Mary W Jackson. तो याद रखना है मैरी डब्ल्यू जैक्सन के बारे में। तो यहाँ पर है क्लेयर पोलोसैक, क्लेयर पोलोसैक, क्लेयर पोलोसैक जो है ये, ये कौन है, ये, ये कौन है और ये क्यों इंपॉर्टेंट है? तो ये फर्स्ट वुमेन बनी है, मतलब पहली महिला है, प्रथम महिला है जिस जो कि मेंस ओडीआई की अंपायरिंग करेगी। मतलब मेंस जो मेल वाला जो वनडे क्रिकेट होता है, वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट होता है, उसमें अंपायरिंग करने वाली ये पहली महिला होंगी। और ये कहाँ की है? तो ये ऑस्ट्रेलिया की है, ऑस्ट्रेलिया की है। और यहाँ पर बात आता है कमला हैरिस की, तो कमला हैरिस जो है ये भी है पहली महिला, ठीक है, पहली महिला वाइस प्रेसिडेंट है, पहल फर्स्ट फर्स्ट वुमेन वाइस प्रेसिडेंट है कहाँ की? तो यूएस की, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका की, यानी कि अमेरिका की फर्स्ट वुमेन वाइस प्रेसिडेंट बनी है कमला हैरिस। तो आपको ये सब भी फैक्ट याद रखना है। Kamala Harris first women vice president, Claire Polosak first women में जो है जो कि मेंस ओडीआई में अंपायरिंग करेगी। मैरी डब्ल्यू जैक्सन नासा की black first black women engineer है। और यहाँ पर तो बात आ ही गई क्रिस्टन वर्मुथ जो कि अमेरिका की पहली सेना सचिव के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। जो यहाँ पर है लुव्रे म्यूजियम की पहली महिला अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो ये जो लुव्रे म्यूजियम है बहुत ही बहुत महत्वपूर्ण संग्रहालय है दोस्तों। तो ये क्या होता है, इसकी जो पहली महिला अध्यक्ष बनी है लॉरेंस डेस कार्स, ये देखिए लॉरेंस डेस कार्स, ये पहली महिला अध्यक्ष बनी है इस म्यूजियम की। जब से ये म्यूजियम बना है, आज से लगभग 200 साल पहले, एग्जैक्ट 228 वर्ष पहले ये जो म्यूजियम बना था, तब से यहाँ पर एक भी महिला अध्यक्ष नहीं बनी थी, यहाँ पर महिला अध्यक्ष नहीं बनी थी। लेकिन अभी इसे जो है, अभी इसे यहाँ पर जो महिला अध्यक्ष के रूप में लॉरेंस डेस्कार्स को यहाँ नियुक्त किया गया है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे लिए बन जाता है, इसीलिए आपको इसे याद रखना है। यहाँ पर बात आती है कैटरीना सैकेलोर पोलाओ की, ठीक है। तो ये जो कैटरीना सैकेल ये जो है ये कौन है, ये कौन है? तो ये है ग्रीस की, याद रखना है कि ये ग्रीस की, ग्रीस की फर्स्ट, फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट है, ग्रीस की फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट है। आपको ये सब पॉइंट हमेशा आप मैं रिवीजन कराते रहूंगा जिससे आपको याद रहेगा। ये कौन है? कैटरीना सैकेल पोलाओ। तो ये है ग्रीस की फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट। बात आती है रेखा मेनन की, तो रेखा मेनन जो है ये फर्स्ट वुमेन चेयरपर्सन होंगी, ये फर्स्ट वुमेन चेयरपर्सन यानी कि पहली महिला चेयरपर्सन होंगी किसकी? तो नैसकॉम की, नैसकॉम, नैसकॉम, नैसकॉम ये होता है national association of software, national association of software and services company, national association of software and services company जो की जो फर्स्ट वुमेन चेयरपर्सन है वो रेखा मेनन बनेंगी। और यहाँ पर वैशाली हिसावे है, तो वैशाली हिसावे किस लिए है? तो आपको ये कमेंट सेक्शन में बताना है, ये कहाँ की फर्स्ट क्या बनी है, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। अगला आता है कि टाटा डिजिटल ने बिग बास्केट, जो कि एक ऑनलाइन सुपरमार्केट है, ठीक है दोस्तों, ऑनलाइन सुपरमार्केट है, बहुत बड़ी ऑनलाइन सुपरमार्केट है, इसमें टाटा डिजिटल ने कितने प्रतिशत की प्रतिशत की हिस्सेदारी खरीद ली है? तो टाटा डिजिटल ने बिग बास्केट में बास्केट में चौंसठ परसेंट की हिस्सेदारी खरीद ली है। इसका मतलब कि ये अब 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 जो है टाटा डिजिटल इसके ऑनर बन गए हैं बिग बास्केट के। बिग बास्केट के ऑनर कौन बन गए? टाटा डिजिटल। क्योंकि किसी भी कंपनी में अगर किसी को ऑनर बनना होता है तो उसमें उसका स्टैक कम से कम, कम से कम नहीं 51% या 51% से अगर ज़्यादा हो जाए उसका स्टैक, उसका हिस्सेदारी, तो वो उसका ऑनर बन जाता है। यहाँ पर 64% टाटा डिजिटल ने बिग बास्केट का खरीद लिया है, इसका मतलब कि ये अब ऑनर हो गए हैं तो बिग बास्केट के ऑनर कौन हो गए? टाटा डिजिटल। और 64% इसने यहाँ पर हिस्सेदारी खरीद ली है। जो आरबीआई ने 10 करोड़ रुपए का पेनाल्टी किस बैंक पर लगाया है? आरबीआई ने 10 करोड़ रुपए का पेनाल्टी लगाया है एचडीएफसी बैंक पर। एचडीएफसी बैंक पर यह पेनाल्टी क्यों लगाया है? <coughs> सॉरी, एचडीएफसी बैंक पर इसीलिए लगाया है क्योंकि यहाँ पर लोन वाले डिपार्टमेंट का जो डेटा या फिर जो रिकॉर्ड्स है वो मिसमैच हो रहा था। इस कारण से एचडीएफसी बैंक पर आरबीआई ने 10 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है, पेनाल्टी लगाया है। बात करते हैं आरबीआई की, तो आरबीआई का स्थापना 1935 में हुआ था, ठीक है। और अभी इसके प्रेजेंट में जो गवर्नर हैं वो है शक्तिकांत दास और वो 25वें नंबर के गवर्नर हैं, ठीक है। और ये जो एसबीआई की बात करें तो दिनेश कुमार खारा हैं, इसके जो चेयरपर्सन है दिनेश कुमार खारा हैं। और आईडीबीआई की बात करें तो आईडीबीआई बैंक के जो एमडी और सीईओ हैं वो महेश कुमार जैन हैं। आपको ये जो है बहुत ही अच्छे तरीके से इन सब फैक्ट को याद कर लेना है क्योंकि एग्जाम में ये सब क्वेश्चन बन जाते हैं। तो महेश कुमार जैन आईडीबीआई के बैंक के चेयर में एमडी एंड सीईओ हैं और इसका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है। तो एक्सिस बैंक के बारे में मैंने बहुत बार बताया, आपको कमेंट सेक्शन में उसको बताना है। सेंट गोबेन कंपनी किस राज्य में, किस राज्य में सेंट गोबेन कंपनी ने 1200 करोड़ रुपए का निवेश करने वाली है? तो सेंट गोबेन कंपनी राजस्थान राज्य में, मतलब राजस्थान में 1200 करोड़ रुपए का निवेश करने वाली है। ये है सेंट गोबेन कंपनी, ये एक फ्रांस की कंपनी है। कहाँ की? फ्रांस की कंपनी है और ये मिरर बनाती है, यानी कि ग्लास वगैरह पर ये काम करती है। मिरर बनाने वाली कंपनी है। 1200 करोड़ रुपए लगाकर एक प्लांट लगाएगी राजस्थान में। अब ये जब राजस्थान में ये प्लांट लगाएगी तो वहाँ पर रोजगार का अवसर पैदा होगा और यहाँ पर एफडीआई भी बढ़ेगा। फिक्स्ड डिपॉजिट जो डायरेक्ट डिपॉजिट जो होता है, इन्वेस्टमेंट फॉरेन जो होता है इन्वेस्टमेंट होता है एफडीआई, वो बढ़ेगा। तो राजस्थान में ये सेंट गोबेन कंपनी है, ये क्या करेगी, 1200 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करने वाली है। बात करते हैं राजस्थान की, तो राजस्थान के जो सीएम हैं वो है अशोक कुमार गहलोत और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं कलराज मिश्र। महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र के जो सीएम हैं उद्धव ठाकरे हैं और यहाँ के जो गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी। आपको बताना है मध्य प्रदेश का जो सीएम है वो है शिवराज सिंह चौहान और यहाँ की जो गवर्नर है वो है आनंदीबेन पटेल। गुजरात की बात करें तो यहाँ के सीएम है विजय रूपानी और यहाँ के गवर्नर के बारे में आपको कमेंट सेक्शन में बताना है क्योंकि मैं डेली इस पर चर्चा कर, कर रहा हूँ। आईपीएल 2021 के बचे हुए मैच, यानी कि आईपीएल 2021 वाला चल रहा था लेकिन कोविड को देखते हुए उसको सस्पेंड कर दिया गया था। लेकिन अब बीसीसीआई के द्वारा घोषणा किया गया है कि आईपीएल का जो बचा हुआ मैच है वो कहाँ, वो कराया जाएगा। लेकिन वो कहाँ कराया जाएगा, तो वो कराया जाएगा यूएई में, ठीक है। यूएई में बीसीसीआई ने इसकी घोषणा की है। बात करते हैं बीसीसीआई की, तो इसके प्रेजेंट टाइम पर अध्यक्ष कौन है? इसके प्रेजेंट टाइम पर अध्यक्ष हैं सौरभ गांगुली, ठीक है, सौरभ गांगुली जो सौरव गांगुली। और बीसीसीआई का जो स्थापना हुआ था वो 1928 में इसकी स्थापना हुई थी। यूएई की बात करें तो इसकी जो कैपिटल है वो है अबू धाबी। और ये जो कतर है इसकी कैपिटल है दोहा, जिसमें कि 2022 में 2022 में यहाँ पर फीफा वर्ल्ड कप होने वाला है, ठीक है, फीफा वर्ल्ड कप होने वाला है साउथ अफ्रीका में और सऊदी अरेबिया का। आपको कैपिटल, करेंसी, प्रेसिडेंट, पीएम याद रहना चाहिए, ठीक है। दक्षिण सूडान में भारत के राजदूत के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो दक्षिण सूडान में भारत के राजदूत के रूप में दिनेश विष्णु कुमार शर्मा को नियुक्त किया गया है। विष्णु कुमार शर्मा को दक्षिण सूडान में भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है, तो इसे आपको याद रखना है। वहीं बात आता है विक्रम मिस्री की, तो विक्रम मिस्री जो है ये चाइना के राजदूत हैं, ठीक है, चाइना में, चाइना में भारत के राजदूत है, चाइना में भारत के राजदूत है विक्रम कुमार मिस्री, ठीक है। आपको बात करते हैं ये अनु अनुमूला गीतेश शर्मा, तो ये जो है ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में एम्बेसडर है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में एम्बेसडर है भारत की। और यहाँ पर जो देख रहे होंगे आप रुदेंद्र टंडन, तो रुदेंद्र टंडन जो है अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान में ये सब भी आपको फैक्ट याद रखना है, अफगानिस्तान में भारत की एम्बेसडर है। तो अगर बात करें ऑस्ट्रेलिया की, तो यहाँ पर चाइना, ऑस्ट्रेलिया, ये सब का आपको प्रेसिडेंट, पीएम, करेंसी, कैपिटल ये सब याद रहना चाहिए। आपको मैं हर वीडियो में कैपिटल, करेंसी ये सब करवा रहा हूँ, जिससे कि आपको इन सब सेक्शन से रिलेटेड कोई परेशानी नहीं होगी। दोस्तों आज के लिए इतना ही current affairs, ये यही यहीं पर मेरा सफ़र ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें। दोस्तों अगर आप इस वीडियो इस इस चैनल पर बहुत सारे competitive एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कराया जा रहा है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, भूलें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कि इस तरह के यूजफुल वीडियोज़ आपको आपके तक पहुंचे सबसे पहले।